केटीएम ने भारत में 250 एडवेंचर का 2023 मॉडल लॉन्च कर दिया है। इसे 2.47 लाख रुपए एक्स शोरूम की कीमत पर लाया गया है। कंपनी ने इस बाइक को नए ओबीडी दो मानकों के अनुसार लाया है और इसके अलावा कोई बदलाव नहीं किया गया है। KTM 250 Adventure में दो सौ अड़तालीस दशमलव सात छह CC single cylinder liquid cooled engine लगाया गया है, जो Bosch electronic fuel injection system के साथ आता है। यह इंजन 9000 आरपीएम पर 29.6 बीएचपी का पावर व 7000 आरपीएम पर 24 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इसमें छह स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है, जो स्लिपर क्लच के साथ आता है। स्टाइल की बात करें तो इसमें सिंगल पोड हेडलाइट, एक छोटा विंडस्क्रीन, साइड स्लंग एग्जॉस्ट व स्प्लिट स्टाइल सीट्स दिया गया है। इसमें 14.5 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। KTM 250 Adventure में हेलोजन हेडलाइट, एलईडी डीआरएल, एक एलईडी टेल लाइट व एक एलईडी टर्न इंडिकेटर दिया गया है। वहीं इस बाइक में डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जो औसत स्पीड, गियर पोजीशन इंडिकेटर दिया गया है। KTM 250 Adventure को ट्यूबलर स्प्लिट ट्रेलिस फ्रेम पर तैयार किया गया है। सस्पेंशन के लिए सामने 43 मिमी इन्वर्टेड फोक्स व पीछे प्रीलोड एडजस्टेबल मोनो शॉक दिया गया है। ब्रेकिंग के लिए सामने 320 मिमी सिंगल डिस्क व पीछे 230 मिमी सिंगल डिस्क दिया गया है। इस बाइक में डुअल चैनल एबीएस, एक स्लिपर क्लच, 12 वाल्ट का सॉकेट दिया गया है। KTM 250 Adventure का वजन 177 किलोग्राम है। इसे दो रंग विकल्प में उपलब्ध कराया गया है, जिसमें फैक्ट्री रेसिंग ब्लू तथा इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज शामिल है। इसके साथ ही केटीएम ने 390 एडवेंचर एक्स को भी लॉन्च किया है। इसे दो दशमलव आठ शून्य लाख रुपए एक्स शोरूम दिल्ली की कीमत पर लाया गया है। पुराने मॉडल के मुकाबले KTM 390 Adventure X की कीमत करीब अट्ठावन शून्य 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 रुपए तक कम हुई है। कीमत कम करने के लिए कंपनी ने 390 एडवेंचर एक्स में कई इलेक्ट्रॉनिक्स हटाए हैं, जिसमें क्विक शिफ्टर, कॉर्नरिंग एबीएस व ट्रैक्शन कंट्रोल हटाए हैं। KTM 390 Adventure X dual channel ABS के साथ आता है, जिसमें रियर एबीएस को बंद करने का भी विकल्प दिया गया है। इसमें full LED lighting, dual channel ABS, off road mode के साथ स्लीपर क्लच, 12 वाल्ट का यूएसबी सॉकेट दिया गया है। इसमें टीएफटी डिस्प्ले की जगह एलसीडी डैशबोर्ड दिया।